दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए HIMGUARD ro scale और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस करें। Thank you. क्या alkaline के साथ पानी की TDS भी चेंज होती है?
एक हमारे दोस्त ने कहा कि नॉर्मल वाटर की उनकी जो TDS है प्योर वाटर की, वो 120 के करीब आ रही है, 120 ppm, और जब उन्होंने alkaline लगाया तो वो 250 हो गई। तो दोस्तों, ये तो कंफर्म है कि जब हम आरओ सिस्टम में alkaline filter लगाते हैं तो TDS बढ़ती है, लेकिन इतनी ज़्यादा बढ़ जाए ये फर्स्ट टाइम मैंने सुना है। नॉर्मली जैसे मान लो कि हमारे पानी की अगर TDS 100 आ रही है प्योर वाटर की तो वो तकरीबन 130 120 ppm हो जाती है, लेकिन 130 से सीधी 250 हो जाए या 100 से 200 हो जाए तो ऐसा अभी तक हमारे पास कभी हुआ नहीं है। आ, क्योंकि आपने बताया था कि बायोप्लस का आपने alkaline लगाया तो हो सकता है उसमें कुछ ऐसा हो, अदरवाइज़ हमारे पास जितने alkaline है अच्छी कंपनी के हैं, लक्स प्योर का है, टोटल केयर का है और भी कंपनीज के है, लेकिन कितनी TDS बढ़ती है उस पर मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस बनाई हुई है अलग अलग alkaline की। तो मैं उन और वैसे भी जो नॉर्मल TDS पानी की लोग चाहते हैं वो है 70 ppm to 150 ppm के करीब। 250 जब हम TDS का पानी पीते तो वो पानी थोड़ा टेस्ट में चेंज आ जाता है, जो पसंद नहीं करते लोग। हाँ, कुछ लोगों को पसंद हो भी सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ पीपल्स पसंद नहीं करते।